YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
2019 की तैयारियाँ अभी से शुरू हो चुकी हैं और इसी मौके पर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की हालत कुछ ठीक नहीं है। सपा और बसपा गठबंधन में कांग्रेस की एंट्री होगी या नहीं, ये अभी तक तय नहीं है। ऐसे में कांग्रेस के लिए आगामी चुनाव मुश्किलों भरा होने वाला है। यही वजह है कि कांग्रेस संगठन को मजबूत करने की कवायद तेज कर दी गई है। इसी सिलसिले में आपको बता दें कि 2019 की तैयारियों को देखते हुए ही कांग्रेस कमेटी के तीन विभागों को तत्काल प्रभाव से भंग कर दिया गया है। यूपी कांग्रेस के मीडिया विभाग, संगठन और प्रशासन विभाग को भंग किया गया है। जानकारी के मुताबिक संगठन के पुनर्गठन के मकसद से तीनों कमेटियों को भंग किया गया है। साथ ही राहुल गांधी जब से कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं, तभी से उम्मीदें लगाई जा रही थी कि कांग्रेस में संगठनात्मक फेरबदल होगा। 2019 के मद्देनजर कांग्रेस जमीनी स्तर पर जनाधार को मजबूत करने की कोशिश में जुटी हुई है। इसके तहत ब्लॉक स्तरीय सम्मेलन प्रदेश भर में आयोजित किए जा रहे हैं। साथ ही अनुसूचित जाति वर्ग में भी अपनी पैठ बनाने के लिए यूपी कांग्रेस ने तैयारियाँ तेज कर दी हैं। जुलाई महीने से पार्टी अनुसूचित जाति विभाग द्वारा संविधान बचाओ पदयात्रा शुरू की जाएगी। और अब 2019 की तैयारियों में चूँकि सभी पार्टियाँ जुटी हैं, कांग्रेस भी जोर शोर से जुटी है और इसीलिए संगठनात्मक बदलाव जो है किए जा रहे हैं। कांग्रेस को मजबूत करने की कोशिश जो है इसके माध्यम से की जा रही है। तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में प्रदेश कांग्रेस में संगठनात्मक बदलाव जो है करने की कोशिश की जा रही है। कांग्रेस के तीन विभाग जो है भंग कर दिए गए हैं। 2019 की तैयारियों को देखते हुए ही इसे माना जा रहा है कि ये कांग्रेस की ओर से कड़े कदम उठाए गए हैं और जब से कांग्रेस की कमान राहुल गांधी के हाथ में गई है, राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं राष्ट्रीय स्तर पर, तभी से उम्मीदें जो हैं और बढ़ गई हैं कि अब कांग्रेस को और मजबूत करने की कोशिशें की जाएंगी।